नूर हक शम्मा इलाही को बुझा सकता है कौन? नूर हक शम्मा इलाही को बुझा सकता है कौन? जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन? लोक शिक्षकों के लिए ये खास वीडियो है। 19 फरवरी 2024 को लोक शिक्षकों के मामले का पटना हाई कोर्ट में एक अहम सुनवाई होने जा रहा है। सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस। और ये लोक शिक्षकों का कहा जाए तो ये ऐतिहासिक पल होने जा रहा है, ऐतिहासिक घटना होने जा रहा है। और लोक शिक्षकों का जो खोया सम्मान है वो वापस आने का उम्मीद है। और इस चैनल के माध्यम से मैं चाहता हूँ लोक शिक्षकों का जो तार्किक पक्ष है उसको बयां करना। जब लोक शिक्षकों का जब पद समाप्त हुआ 2006 में तो चरणबद्ध लोक शिक्षकों के द्वारा आंदोलन चलाया गया। धन्य है वो लोक शिक्षक जिन्होंने चरणबद्ध आंदोलन को चलाया और सरकार को उस समय एहसास कराया कि लोक शिक्षक भी कुछ चीज़ है। उस वक्त के जो अखबार थे, अखबार में कुछ लोक शिक्षकों से संबंधित कुछ न्यूज़ प्रकाशित हो रहे थे। वो इस प्रकार थे: पंचायत शिक्षक बनेंगे तीस हज़ार लोक शिक्षक, नियत वेतन पर होगी नियुक्ति, तैयारी शुरू। लोक शिक्षक अब कहे जाएंगे पंचायत शिक्षक, लोक शिक्षकों की भी होगी नियुक्ति। उसके अलावा चालीस बच्चों को स्कूल लाएं, नौकरी पाएं। उसके अलावा लोक शिक्षकों की बहाली दूसरे चरण में, बीर सिंह पटेल। चार लाख बच्चों को स्कूल में लाने की योजना तैयार। इसके अलावा बहुत से ऐसे समायोजित होंगे लोक शिक्षक, लोक शिक्षकों के समायोजन का ब्लू प्रिंट तैयार, बहाली अगले माह में। इस प्रकार से लोक शिक्षकों को अखबार के माध्यम से दिलासा दिलाया गया। और और तो और जब शिक्षक नियुक्ति हुई तो उसमें भी लोक शिक्षक को वेटेज दिया गया। और सरकार का सही सिस्टम नहीं होने के कारण कुछ लोक शिक्षक नियोजित कर लिए गए, कुछ लोक शिक्षक छूट गए। तो अब जो घड़ी है, <clears throat> जो इंसाफ की घड़ी है, वो घड़ी बहुत ही जल्दी, जो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही अच्छा समाचार लेकर आएगी। इसके बाद लोक शिक्षक क्या हुए कि दो हज़ार ये आठ में कोर्ट का ये 2008 में ये पटना हाई कोर्ट में रीट फाइल किए। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मिहिर कुमार झा साहब का आदेश आया, जिसमें मिहिर कुमार झा साहब ने कहा कि आप अपना रिप्रेजेंटेशन फाइल करिए प्रधान सचिव के यहाँ और उनसे आदेश लीजिए। और जैसे सरकार से उन, उन, उन्होंने कहा कि जैसे आपने शिक्षा मित्र को आपने जैसे आप पंचायत शिक्षक मान लिए हैं, उसी तरह इनको भी मानिए और इनसे आदेश पारित कराइए। उसके बाद फिर क्या हुआ कि अगला जो चरण हुआ कि कुछ लोक शिक्षक जो वेटेज के आधार पर जो सिलेक्शन जिनका हो गया, जिनको नियुक्ति मिल गई, तो लोक शिक्षक का आंदोलन जो था ठंडा पड़ गया। फिर उसके बाद क्या हुआ कि सी डब्ल्यू जे सी इक्कीस चार जीरो छः अब्लिक दो हज़ार तेरह मोहम्मद मेराजुद्दीन अध्यक्ष लोक शिक्षक संघ द्वारा पटना हाई कोर्ट में रिट फाइल किया गया, जिसको बीस ग्यारह दो हज़ार चौदह को अजय कुमार त्रिपाठी द्वारा जो मिहिर कुमार झा साहब का आदेश था उसी को बरकरार कर दिया गया। फिर इसके बाद जो अगला जो कार्यक्रम हुआ जिसमें सरकार ने एक आदेश पारित किया, याचिका संख्या इक्कीस चार जीरो छः अब्लिक दो हज़ार तेरह मोहम्मद मेराजुद्दीन अध्यक्ष लोक शिक्षक संघ, जिसको दस अठारह लेटर कहते हैं, उसमें लिखा हुआ है कि वर्ष 2010 में कतिपय अभ्यर्थी जो पूर्व में लोक शिक्षक के रूप में कार्य किए थे नियोजित भी किए गए। तो इस प्रकार से ये पहला एक ऐसा आदेश हुआ जिसमें सरकार ने माना कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए और बहुत परिश्रम मेहनत करने के बाद ऐसा सरकार ने लिखा। जब जो शिक्षक की जो जब वेटेज मिला था लोक शिक्षक को, तो इसमें था कि लोक शिक्षक अनौपचारिक शिक्षा के अनुदेशक पूर्व के शिक्षा मित्र प्रयास केंद्र अंगना अपना विद्यालय बाल वर्ग एवं वैकल्पिक शिक्षा केंद्रों में शिक्षण कार्य का अनुभव प्रमाण पत्र, अनौपचारिक शिक्षा के अनुदेशक का अनुभव प्रमाण पत्र जिला जन शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा तथा शेष के मामले में अनुभव प्रमाण पत्र जिला शिक्षा अधीक्षक द्वारा दिया जाएगा। वैध रूप से नियुक्त नियोजित तथा शिक्षण कार्य का अनुभव रखने वाले जिन्हें मानदेय का भुगतान भी हुआ हो कोई उन्हें ही अनुभव प्रमाण पत्र दिया जा सकेगा। इस प्रकार से लोक शिक्षक को अनुभव प्रमाण पत्र मिला। अनुभव प्रमाण पत्र मिलने के बाद भी इनके समस्या का समाधान नहीं हुआ। लोक शिक्षक इंतजार में बैठे रहे कि आज होगा कल होगा। तो जो मिहिर कुमार झा साहब जो आदेश दिए थे उसमें एक साइटेशन का चर्चा किया गया था, Surya Narayan Surya Narayan Yadav versus state of Bihar. इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि article 16 read with article 14 and 226 training employees working since long as members of a specific class effect they are entitled for regularization. जो काम कर लेते हैं वो रेगुलाइजेशन के हकदार होते हैं। तो उस उस साइटेशन में भी ऐसा लिखा हुआ है। फिर उसके बाद जो लोक शिक्षाओं का जो कार्य जो पटरी पर चल रहा था, फिर उसका कार्य क्या हुआ कि <clears throat> हमें अपनों ने लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती थी वहीं डूबी जहाँ पानी ही कम था। लोक शिक्षक कुछ ऐसे जिनको अनुभव नहीं था वो ऐसे आए और आने के बाद जो है यानी कि गलत तरीके से लोक शिक्षकों का जो था कार्य संपादन करने लगे और रिजल्ट ऐसा हुआ कि लास्ट में जाके वो एज में छूट ले लिए और हम तो डूबे हैं सनम तुझको भी ले डूबेंगे, इस तरह से पूरे बिहार के लोगों को वो डुबाने का कार्य करना शुरू कर दिए।
उसके बाद क्या हुआ कि उनका जो था एल पी ए आठ जीरो आठ अब्लिक दो हज़ार सोलह, उनका डिसमिस हुआ। डिसमिस होने के बाद उनको भागना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट नहीं जाके पूरे बिहार में शोर मचाए कि पिटिशनर बनो, पिटिशनर बनो, और ऐसा पिटिशनर बने कि लोक शिक्षकों को टुकड़े टुकड़े में तोड़ दिए। फिर जो अभी जो वर्तमान जो हालात है, जो लोक शिक्षक चूँकि 2006 से बेरोजगार हैं और इनको ऑटोमेटिक है परिवार का इनको जो ताना सहना पड़ा, समाज का ताना सहना पड़ा, और उसके अलावा जो सरकार का जो नीति रहा उसका भी ये शिकार हुए, और इस तरह से उनका जो लोक शिक्षाओं का जो कॉन्फिडेंस था, कॉन्फिडेंस टूट गया। लेकिन कहा गया है कि सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। अब चूँकि लोक शिक्षा को उम्मीद क्यों करना चाहिए, मैं इस पर प्रकाश डालना चाहता हूँ। उनका खोया गौरव वापस आ सकता है, और इसलिए भी आ सकता है कि लोक शिक्षा का अंतिम लड़ाई हुआ नहीं। अंतिम लड़ाई जैसे जो न्यायपालिका का अंतिम स्तर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक है, वहाँ तक अभी तक लड़ा नहीं गया। और लोक शिक्षा क्या हुए कि सुनी सुनाई बातों पर भरोसा करते रह गए, लेकिन अभी क्या है कि लोक शिक्षकों का कुछ ना कुछ चमत्कार होने होन, होने जा रहा है और हो सकता है। वो इसलिए हो सकता है, मैं आपको बताता हूँ। अनौपचारिक शिक्षकों की जो बहाली हुई, अनौपचारिक अनुदेशकों की, उनको किस ग्राउंड पर हुआ? क्योंकि अनौपचारिक शिक्षकों का चर्चा करना जरूरी है। वेटेज अनौपचारिक शिक्षकों को भी मिला था और वेटेज क्या था कि लोक शिक्षकों को भी मिला था, लेकिन अनौपचारिक शिक्षकों की इसलिए उनकी बहाली हुई, वो भी केस हारते रहे, हारते रहे, हारते रहे, लेकिन लास्ट में क्या हुआ कि वो इस ग्राउंड पर केस लड़े के अनौपचारिक में कार्य करने वाले जो सुपरवाइजर थे वो कोर्ट में केस लड़के जीत गए थे। उनका बीओ के पद पर या कृषि पदाधिकारी के पद पर ऑफिसर के रूप में उनकी नियुक्ति हो चुकी थी। तो अनौपचारिक अनुदेशक, अनौपचारिक शिक्षक ने ये ग्राउंड बनाया कि जब एक ही नोटिफिकेशन पर उनकी भी बहाली हुई थी, उनके सुपरवाइजर को इनकी भी बहाली हुई थी, तो उनको क्यों रखा गया और मुझे क्यों छोड़ दिया गया? और रिजल्ट क्या है हम आप सभी समझ सकते हैं कि अनौपचारिक को देर सवेर उनको इंसाफ मिला, जो सक्रिय रहे उनको इंसाफ मिला। तो लोक शिक्षाओं के मामले में भी जो बातें निकल कर आ रही है वो बातें ये है कि सरकार ने क्या था जो नोटिफिकेशन जारी किया था, सरकार ने क्या था कि एक प्रस्ताव निकाला था कि शिक्षा गारंटी केंद्र का नियमित विद्यालय प्राथमिक विद्यालय में उत्क्रमित करने हेतु भूमि की उपलब्धता के संबंध में। तो इसके आलोक में मेरे द्वारा मोहम्मद Merajuddin द्वारा एक कट्ठा ज़मीन उपलब्ध कराया गया था, जिसमें लिखा हुआ है कि वाज़ेह हो कि इस कारण बस लोक शिक्षण केंद्र नहीं चला या बंद हो गया, वैसी स्थिति में एराजी मुकीर खाता नंबर पाँच मन मुकीर के द्वारा आवेंगे, इस वास्ते यह अताईनामा पत्र लिखा जा रहा है है ना। और यानी इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि अगर लोक शिक्षण केंद्र नहीं चला, बंद हो गया, तो जिसका ज़मीन था उसको वापस हो जाए, कर दिया जाएगा। लेकिन इसमें आरटीआई का जो रिपोर्ट है, मांगी गई सूचना मेरे द्वारा संचालित लोक शिक्षण केंद्र को ही प्राथमिक नवसृजित विद्यालय में तब्दील किया गया है, फिर भी स्वीकार शिक्षा विभाग नहीं करती है। इसका जवाब है उक्त विद्यालय शिक्षा विभाग के अधीनस्थ है। उक्त नवसृजित विद्यालय प्राथमिक विद्यालय जहां बनाया गया था वह भूमि गैर कानूनी तरीके से प्राप्त है। इसका जवाब है विद्यालय भवन निर्माण हेतु जिस जमीन का रजिस्ट्री किया गया था उक्त स्थल पर ही निर्माण हुआ है, जिसका असली जांच प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी द्वारा किया गया। उक्त लोक शिक्षण केंद्र में जो बच्चे जो बच्चे पढ़ा करते थे उनके पठन पाठन हेतु वर्तमान में क्या व्यवस्था किया गया है? उक्त स्थल, उसका जवाब है उक्त स्थल पर ही नवसृजित प्राथमिक विद्यालय मरगंग पार मोहम्मदीपुर वार्ड नंबर चौदह के नाम से विद्यालय अवस्थित है, जिसमें वहाँ के बच्चे अध्ययनरत हैं। उक्त भूमि जो लोक शिक्षण केंद्र हेतु रजिस्टर किया गया था, वर्तमान में उक्त भूमि का शिक्षा विभाग द्वारा क्या उपयोग किया जा रहा है? जवाब है नवसृजित प्राथमिक विद्यालय मरगंग पार मोहम्मदीपुर वार्ड संख्या चौदह के नाम से विद्यालय अवस्थित है, जिसमें बच्चे अध्ययनरत हैं। तो ये पर ये इसका एक जो ये साबित कर रहा है कि लोक शिक्षण केंद्र को ही प्राथमिक विद्यालय बनाया गया। उसके अलावा जो और भी बहुत सा आरटीआई का रिपोर्ट है जो ये साबित करता है कि लोक शिक्षण केंद्र को ही प्राथमिक विद्यालय में तब्दील किया गया। और ऐसा हुआ कि ये जो लोक शिक्षकों का जो था, जो समस्या था, तो समस्या समाधान करने वाले जो भी हुए वो समस्या उनको समझ में ही नहीं आया कि लोक शिक्षकों का समस्या कहाँ रहा। लोक शिक्षक को यूनाइट करना था, यूनाइट करने के बजाय लोक शिक्षक को वो तोड़ने लगे और ऐसा उन्होंने पढ़ाया कि क्या हुआ कि लोक शिक्षक टूटते चले गए। लेकिन कहा जाता है कि अंत भला तो सब भला। तो अब लोक शिक्षकों का जो एक आशा और उम्मीद है इस केस के माध्यम से मुझे ऐसा लगता है कि जिस प्रकार से अनौपचारिक को अंत में सफलता मिली, मुझे ऐसा लगता है कि लोक शिक्षकों को भी सफलता मिल सकता है। और अभी तो मैं क्या कहूँ कि अभी तो ये लोक शिक्षकों का जो मामला है, आखिर मेंशन बार बार कराया गया। इसमें जो कुछ लोक शिक्षक हमारे सहयोगी रहे, जैसे रंजीत जायसवाल जी रहे, अमरिंदर भैया रहे, उसके अलावा संजीव पूर्वे जी रहे, मसूद जी अररिया से रहे, उसके बाद हमारे बहुत से अल्दीप रवि दास जी रहे, संगीता बहन पटना, अशोक राम जी सुपौल, उसके अलावा राजेंद्र राम जी मुंगेर, उसके अलावा जो कुछ लोक शिक्षक थे जिन्होंने भी विजय पासवान जी, मोहिउद्दीन नगर सुधीर जी या अन्य थे, उनको उन, कुछ लोक शिक्षक ऐसे हुए जो वो इसलिए छोड़कर चले गए, इसलिए उनको लगा कि कि मैं अगर चला जाता हूँ तो लोक शिक्षकों का क्या होगा कि इसका कोई नाम लेने वाला नहीं रहेगा। लेकिन मैं आपको बताता हूँ मेरे भाई लोक शिक्षक, जिसको कहा जाता है, जिसको विचारधारा विचारधारा कभी नहीं मरती है, उसका संख्या घटता है। एक मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, कम्युनिस्ट पार्टी भले ही उसका सीट घट गया, सत्ता में मान के चलिए वो हर जगह नहीं है पहले के तरह, अभी केरला में है, लेकिन उसका विचारधारा आज भी जिंदा है। तो जो भी, कोई कोई भी वाद होता है, जैसे सामंतवाद हुआ, जैसे समाजवाद हुआ, तो किसी न किसी रूप में भले ही संख्या कम हो, ये हमेशा जिंदा रहता है। तो लोक शिक्षक का जो विचारधारा था वो जिंदा है और जिंदा रहेगा, इसलिए रहेगा कि लोक शिक्षक में ऐसा है कि अभी भी बहुत ईमानदार इंसान है। गोपाल झा जैसे मुजफ्फरपुर से साथ देने वाले हैं, अरविंद भाई जैसा साथ देने वाले हैं, सत्तार भाई जैसा साथ देने वाले हैं। उनके अलावा बहुत से ऐसे साथी हैं जो हर सुख दुख में साथ दिए हैं और देंगे। तो लोक शिक्षकों का जो मामला था कि लोक शिक्षकों का जो, अगर मैं ऐसा कहूँ कि लोक शिक्षकों का अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, और कुछ ऐसा मैं आपको उदाहरण प्रस्तुत करता हूँ, जब जब कोई भी, जब बिना मतलब का जब उसको फंसाया जाता है, जब वो बरी होता है तो क्षतिपूर्ति लेने का हकदार होता है। एक ऐसा केस था मुंबई में जो एक निर्दोष को फंसा दिया गया था, जब वो बरी हुआ कोर्ट में केस किया कि नहीं मुझे क्षतिपूर्ति दिया जाए, तो उसको क्षतिपूर्ति दिया गया। तो ऐसे लोग शिक्षक भाई जिनको लगता है कि अब मेरा एज हो गया, अब मैं ज़्यादा दिन नौकरी नहीं करूँगा, मैं उनसे कहता हूँ कि आप निराश मत होइए। और ये जो लड़ाई है, चूँकि पहला लड़ाई ए, एक गेट तोड़ने की लड़ाई हुई, दूसरा लड़ाई कोर्ट में हुई, और तीसरा लड़ाई ये टेक्नोलॉजी की लड़ाई है। तो लोक शिक्षक भाइयों, चूँकि अब वो घड़ी नहीं रही, और मुझे ऐसा लगता है कि लोक शिक्षकों का जो लड़ाई है वो सरकार के सिस्टम से है, और सरकार का सिस्टम इस बार मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि टूटने जा रहा है। और चूँकि जो जिस समय लोक शिक्षकों की नियुक्ति हुई, राबड़ी देवी चीफ मिनिस्टर थी, कुछ दिनों के बाद क्या हुआ कि सरकार में राब-, राबड़ी देवी चीफ मिनिस्टर के बेटा उसमें शरीक हो गए, और तो जब राबड़ी देवी के जो अपने बच्चे थे, जब सरकार में जब सर, सर, जब सरकार का हिस्सा बन सकते हैं तो लोक शिक्षक केस लड़के क्यों नहीं आ सकता है, वो अपना खोया सम्मान क्यों नहीं ले सकता है। तो यही इस चैनल के माध्यम से सभी लोक शिक्षकों से मेरा अनुरोध करना है कि अभी मत घबराइए, अभी आपका जो है आपके साथ इंसाफ होने जा रहा है, इंसाफ होगा। और कानून क्या होता है, सबूत खोजता है। एक ज़मींदार में और एक रैयत में सिर्फ कागज़ का फ़र्क होता है, और कागज़ के कारण कोई ज़मींदार होता है, कागज़ के ही कारण कोई रैयत होता है। तो बिहार के लोक शिक्षकों से ये कहना है कि आपको निराश होने का ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये बात सत्य है जो कुछ देर के लिए अंधेरा होता है, लेकिन एक ना एक दिन अंधेरे को उजाले में ज़रूर परिवर्तित होना पड़ता है। और लोक शिक्षक का जो अंधेरा था, मैं समझता हूँ वो दूर होने जा रहा है। तो बिहार के जो भी लोक शिक्षक थे उनसे मेरा ये कहना है कि आप फिर से, आप फिर से एक बार आप कम से कम आप ये जो केस कल इसका सुनवाई होने जा रहा है, इसमें आप दिल से दुआ दें, दिल से आशीर्वाद दें। और यहाँ क्या है कि कोई लोक शिक्षक ना किसी से दोस्ती है, ना कोई किसी से दुश्मनी है। अगर एक लोक शिक्षकों का गेट टूट जाता है तो मैं समझता हूँ इसी आधार पर सभी लोक शिक्षक अपना जो खोया गौरव है, गौरव हासिल कर सकते हैं। तो कहने के लिए तो बहुत से लोक शिक्षक कहे, लेकिन आप देखें कि लालू यादव का एक कथन था, बराबर कहा करते थे कि हमरे बिल्ली हमरे से मैं मैं। तो ये जो है, ये जो लोकतंत्र होता है जनता का होता है, और उसमें जनता चाहे तो नेता को बनाती है, जनता चाहे तो नेता को उतार देती है। और ये आप जनता हैं लोक शिक्षक, आप में आप चाहेंगे अगर एकता का परिचय देंगे, अगर दुआ करेंगे तो ज़रूर क्या होगा, आपका दुआ ज़रूर उसमें सुनवाई होगा। और जब किसी का आह किसी को लगता है तो दिल से जब दुआ आह निकलता है तो ज़रूर उसको आह पड़ता है, जब दिल से दुआ निकलता है तो दुआ ज़रूर कामयाब की ओर लाता है। तो मैं जो बिहार के तमाम लोक शिक्षकों को मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने जो इस मकाम तक पहुँचाया, भले ही अभी आप सक्रिय नहीं हैं, मुझे भरोसा है कि आप ज़रूर सक्रिय होंगे, क्योंकि ना कोई कहा जाता है कि ना कोई किसी का दोस्त होता है, ना कोई किसी का दुश्मन होता है, समय समय की बात है। तो बिहार के लोक शिक्षकों से ये कहना है कि बिहार में ऐसा कोई भी लोक शिक्षक नहीं रहा कि जिन्होंने योगदान नहीं दिया है। जो अभी हैं वो भी, जो थे वो भी कुछ ना कुछ ज़रूर योगदान देकर गए हैं, और उनका योगदान वाकई जो है अब जैसे उन्होंने जो फसल बोया था तो अब काटने का समय आ गया। तो बिहार के जो भी लोक शिक्षक हैं उनसे मैं बार-बार यही कर, कह रहा हूं कि आपको निराश होने का ज़रूरत नहीं है। अभी तो अभी बहुत बात है, सितारों के आगे जहां और भी है, और जब भी होगा तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि जब भी कोर्ट में अगर कोई पिटीशन जाता है तो जज निश्चित ही समझता है कि ये मजबूर हुआ है, ये सताया गया है, तभी यहाँ आया है। तो कल जो हो सकता है, मैं चाहूँगा कि इस पर पहले सरकार से पैरावाइज मेरा जो अनुरोध रहेगा कि इस पर क्यों ना जवाब ले लिया जाए, और अगर प्रेशर डाला जाएगा तो इस पर सुनवाई भी हो सकता है कि जो भी जो भी लोक शिक्षा का पक्ष है मैं आपके सामने बता दिया। चूँकि अनौपचारिक जो थे, ये बात सत्य है, अनौपचारिक लोक शिक्षकों को ही देखकर आंदोलन करना इन्होंने शुरुआत किए थे और अनौपचारिक को खोया सम्मान मिला और लोक शिक्षक अभी उनका बहुत कुछ बाकी है, चाहेंगे तो उनको क्षतिपूर्ति भी मिल सकता है, उनको एरियर्स भी मिल सकता है, इनका समायोजन भी हो सकता है। चूँकि कोर्ट ही एक ऐसा एक मंदिर होता है, एक ऐसा एक मस्जिद होता है जहाँ सबूत कार्य करता है। और लोक शिक्षा का समझता हूँ कि अभी तक जो भी आपका मामला था इस तरह से कभी कोर्ट के समक्ष गया ही नहीं। लोक शिक्षक जो भी थे वो जिनके गांव वाले वकील साहब थे वे उनके कहने पर उनके तरह करने लगे, लेकिन ये पहली बार सबूत के आधार पर लड़ाई हो जा हो, होने जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि लोक शिक्षा का अंत जरूर ही अच्छा होगा, क्योंकि संघर्ष कभी व्यर्थ नहीं जाता है, उसका संघर्ष का फल हमेशा मीठा होता है। और अभी मैं आपको बताता हूँ, शायद ही कोई ऐसा कोई सरकारी पोस्ट होता है जहाँ पैंतीस हज़ार से कम सैलरी होता है। आप लोग शिक्षक कल्पना करें, अगर आपका अगर समायोजन हो जाता है तो आपके बच्चे आप कितना खुश होंगे और आपका खोया गौरव लौटेगा। क्योंकि अभी तक जो लोक शिक्षकों पर जो एक लेवल लग गया था फेल्योर का, तो यहाँ बात है कि किसी को नीचे दिखाने का सवाल नहीं है, यहाँ है अपने आप को साबित करने का कि मैं भी किसी से कम नहीं हूँ, मैं भी हकदार हूँ। क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत से ऐसे लोक शिक्षक हैं वाकई जो जिन्होंने जो मेहनत किया था, मेहनत के हिसाब से उनको रिटर्निंग नहीं मिला। और उस समय ऐसा था कि एक बुक में भी लिखा हुआ था, जो साक्षरता में एम टी वी टी जब बहाली हुई थी कि प्रत्येक साल 25% जो लोक शिक्षण केंद्र है उसको विद्यालय में तब्दील कर दिया जाएगा। और इस हिसाब से यहाँ इसका सबूत भी है जिसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि राज्य में पंद्रह हज़ार नए विद्यालय खोले जाने हैं। तो जब ये कहा जाता है कि दुखिया के कुछ ना करिए, दुखिया दो देगा रोई, और दुखिया के जो मुखिया सुनी है जड़ से दी हैं धोई। तो एक ऐसा लोक शिक्षकों का जब समय आएगा, लोक शिक्षक भाई वो आप भरोसा रखें कि कहा जाता है कि हजारों वर्ष का जो अंधेरा होता है, एक बार अगर उजाला हो जाए तो अंधेरा दूर हो सकता है। तो बिहार के लोक शिक्षकों से यही कहना है कि अभी आपका बहुत आशा उम्मीद बाकी है। आप ये सोचकर नहीं लड़ें कि आप निराश होकर मत लड़ें, आप उत्साह के साथ लड़ें और निश्चित ही आपका जो होगा, जो भी होगा अच्छा होगा। क्योंकि मैं इसलिए आपको ये बता रहा हूँ कि मैं भी एक लोक शिक्षक रहा हूँ और और खोया सम्मान पाने का मैं कोशिश कर रहा हूँ। क्योंकि मेरे विद्यालय को जब पास कर दिया गया तो मुझे क्यों फेल किया गया, जब वहाँ जब विद्यार्थी पास हुआ तो मास्टर क्यों फेल होगा। तो यही कहना है कि ये ये जो लड़ाई है खुद अपने आप में एक अनोखा लड़ाई है और संघर्ष निश्चित ही कामयाब होगा। तो बिहार के तमाम लोक शिक्षकों से मेरा यही कहना है कि आप, ये बात सत्य है कि मैंने कई वीडियो में बताया कि अगर आप व्यक्तिगत रूप से अगर केस लड़ते हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट लड़ते लड़ते आपको कम से कम आपको डेढ़ से दो लाख रुपया आपका खर्च हो, होता है। लेकिन क्या है कि जो भी लोक शिक्षक अगर समूह में लड़ते हैं तो कम खर्चा होता है, तो आपका ज़्यादा खर्च नहीं हो, इसी से बचाने के लिए समूह में लड़ने का इरादा है। आपके लिए लोक शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन भी कराया गया था, लेकिन खैर जो भी है ये आप रजिस्ट्रेशन देख सकते हैं और आप लोगों का सहयोग रहेगा तो फिर इसको रजिस्ट्रेशन करा के और इसको आगे बढ़ाकर आपके लिए, आपको अगर नौकरी हो भी जाता है तो ये संघ आपके लिए कार्य करेगा। और बहुत सा ऐसा इतिहास में है, सूर्य नारायण यादव का जो जजमेंट है उसमें भी है कि इसी प्रकार से उनको हटा दिया गया था। इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट के कुछ वर्कर थे, बाद में उनको फिर सुप्रीम कोर्ट में लड़े तो उनका हुआ। तो बिहार के तमाम लोक शिक्षकों से यही कहना है कि आप अगर कुछ करें नहीं करें, आप ज़रूर दुआ दें। और जो कुछ जैसे समान वेतन के लिए लड़े, अनौपचारिक ये समान वेतन के लिए जो लड़े, पंचायत शिक्षक लड़े, उनको समान वेतन पटना हाई कोर्ट से कोर्ट से उनको जीत हुई थी और सुप्रीम कोर्ट में भी जाके एक तरह से समझिए तो उनको कामयाबी मिली थी। लेकिन क्या है कि लोक शिक्षक में ऐसा, मैं ये बात सत्य है कि ये टूटते टूटते टूट गए हैं, लेकिन आप टूटिए नहीं। और मैं बार बार कहता हूँ कि हारिए न हिम्मत बिसारिए न हरि नाम। तो लोक शिक्षक से यही मेरा अनुरोध है कि जो 19 फरवरी 2024 को जो ये आदेश होने जा रहा है, ये निश्चित ही अभी तक का लोक शिक्षक का जितना भी केस लड़ा गया है उन सबों में ये सबूत के साथ ये सॉलिड आपका लड़ाई होने जा रहा है। और आप देखिएगा, चूँकि गीता में भी है कि कर्मण्यवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन माँ कर्म फले तुर्हुराते सर्वतर कर्मणि, मनुष्य तू कर्म का उत्तराधिकारी है, कर्म कर और फल हेतु फल का मत हो, और तू जय पराजय दुख सुख लाभ हानि को समान समझ के कर्म कर। तो बिहार के लोक शिक्षकों से यही कहना है, चूँकि रंजीत जी हैं या और जो भी हैं, उनसे मेरा कहना है कि जो भी लोक शिक्षक हैं उनको आप सबसे पहले भरोसा दिलाएं कि लोक शिक्षकों का अभी कुछ नहीं बिगड़ा है। लोक शिक्षकों का सबूत आज भी उनके पास है और सरकार ने जो लिखा है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए हैं, ये ज़रूर आपके लिए से संजीवनी है। और जो भी लोक शिक्षक जो भी भाई हैं उनका जो कमेंट आ रहा है कि नहीं, यानी नहीं का मतलब लोक शिक्षकों का कुछ नहीं हो सकता है, मैं उनको भरोसा दिलाना चाहता हूं कि लोक शिक्षक का ज़रूर होगा।
और कुछ न कुछ ज़रूर होगा। इसलिए होगा कि अनौपचारिक शिक्षक को भी वेटेज मिला था, लोक शिक्षक को भी मिला था। जब अनौपचारिक शिक्षक के सुपरवाइजर को नौकरी हुआ, उस आधार पर अनौपचारिक को हो गया, तो सरकार एकदम स्पष्ट लिख रही है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए। ठीक है, सरकार से जो कानूनी रूप से मतभेद है, सरकार का कहना था कि मैं टीचर नहीं बना सकता हूँ, तो मेरा कहना है कि आप टीचर नहीं बना सकते हैं, कहीं भी इसको समायोजन करिए। तो यही कहना है कि अभी बहुत कुछ बाकी है लोक शिक्षक भाइयों, और आपका निश्चित ही मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, इस चैनल को बार बार आप देखिएगा, याद रखिएगा कि मारने वाला से बड़ा जिलाने वाला होता है। कोई भी सरकार भगवान नहीं होता है, कोई भी सरकार खुदा नहीं होता है। और जो प्रकृति का जो इंसाफ होता है, कुदरत का जो इंसाफ होता है, वो सबसे बड़ा इंसाफ होगा। और कुदरत पर आप भरोसा रखिए, क्योंकि लोक शिक्षक बहुत आए बहुत गए, सरकार भी बहुत मर्तबा लोक शिक्षक को कुछ नहीं समझी, लेकिन क्या था कि एक ज़रूर कोई ऐसी शक्ति है कि लोक शिक्षकों के लिए हमेशा सारी बाधाओं को भेदते हुए आगे बढ़ने का कार्य हो रहा है। कहीं ना कहीं एक शक्ति है और उसी शक्ति को कुदरत कहते हैं, ईश्वर कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, परमात्मा कहते हैं। तो वो शक्ति है, उस शक्ति पर भरोसा रखें कि लोक शिक्षक को का भला हो सकता है, होने जा रहा है। और ये चूँकि क्या है कि न्यायपालिका ही ऐसी है कि आपको शायद जानकर हैरानी होगा कि न्यायपालिका में जब भी अक्सर क्या होता है कि नेता जब सुनवाई होती है तो नेता जेल चले जाते हैं। उसका कारण क्या होता है कि वकील दाव पेच समझता है, कानून को समझता है, और नेता समझता है कि पुलिस चौकी के तरह सारा न्यायपालिका होता है। ऐसा नहीं है। न्यायपालिका में जो सबूत होता है, सबूत के आधार पर सुनवाई होता है। आप हरियाणा के चौटाला थे चीफ मिनिस्टर, पता करें उनको जेल हुई। बिहार के भी चीफ मिनिस्टर थे, उनको भी जेल हुई। और चूँकि न्यायपालिका में जो भी भरोसा की करते हैं उनको ज़रूर देर सवेर इंसाफ मिलता है और इंसाफ मिलेगा। चूँकि क्या था कि बिहार के एक शख्स थे, आप जानते हैं, दशरथ मांझी, उन्होंने 22 साल तक मेहनत करके पहाड़ के सीना को चीर के रोड बना दिया था। और हम आप जो बिहार के निवासी हैं, आप वहीं के हम आप हैं, निश्चित ही हम संघर्ष करने वाले हैं और निश्चित ही अंतिम दम तक संघर्ष करने के लिए तैयार हैं। तो न्यायपालिका पर भरोसा रखें और लोक शिक्षक आप याद रखेंगे कि लोक शिक्षकों के अच्छे दिन आ गए हैं और लोक शिक्षक जो भी था उसको खोया सम्मान मिलने जा रहा है। बशर्ते कि आप लोक शिक्षक ये समझ जाएं कि आपकी लड़ाई लोक शिक्षक से नहीं है, आपकी लड़ाई सरकार से है। और आपके पास जिस प्रकार से सबूत है, कार्य जितना आगे बढ़ गया है, निश्चित ही आपको सफलता मिलने जा रहा है। तो बिहार के तमाम लोक शिक्षकों से ये कहना है कि आप कुछ करें नहीं करें, दुआ जरूर दें। और चूँकि मुद्दा आधारित हमारा आपका मतभेद है, लेकिन आप ज़रूर आशीर्वाद दें। हो सकता है अगर कभी ऐसा होता है कि एक का आदेश सबों के लिए हो जाता है, तो अगर एक अगर आदेश आता है तो हो ना हो पूरे बिहार के लिए ये सर्वमान्य हो जाए। तो इससे पहले भी जो ट्रेंड शिक्षक थे सिर्फ एक दो लड़े थे, लेकिन वो सबों पर लागू हुआ। तो लोक शिक्षकों से यही कहना है कि आप के बातों में दम है, आपने जो कार्य किया था पंद्रह हज़ार बिहार में नए विद्यालय बना, आप ही के मेहनत के कारण बना। तो इस चैनल के माध्यम से यही बिहार के तमाम लोक शिक्षकों से कहना है कि आप अपना जो हिम्मत है, धैर्य है, आशा है, उस उम्मीद को आप मरने नहीं दीजिए। और आपके लिए कुदरत कोई ना कोई ज़रूर है जो आपको साथ दे रहा है, जिसका नाम कुदरत है, जिसका नाम गॉड है, ईश्वर है, अल्लाह है, भगवान है। नहीं तो नहीं तो अभी तक चूँकि लोक शिक्षक के सामने इतनी परिस्थितियाँ क्रिएट की गई कि उससे पार निकलना मुश्किल था, लेकिन सभी बाधाओं को झेलते हुए ऐसा कहें कि लोक शिक्षकों रूपी जो भी हमारे भाई थे, यानी लोक शिक्षक लोक शिक्षक के सामने प्रॉब्लम क्रिएट किए, उसके अलावा तो सरकार की ही, लेकिन क्या है कि सभी बाधाओं को पार करते हुए लोक शिक्षक आगे बढ़ चला है। अब आगे आगे देखिए होता क्या है। तो जो भी मैं यही आपको उम्मीद दिलाता हूँ कि जो समझदार थे अनौपचारिक शिक्षक उनको कामयाब मिली, कामयाबी मिली, जो नहीं थे, जो होशियार बने थे उनको कामयाब नहीं मिली। तो लोक शिक्षक मैं आपको कहता हूं कि पहले जब चिट्ठी लिखा जाता था तो उसमें लिखा जाता था कि मैं लिख रहा हूं कम और समझिएगा ज़्यादा। तो बिहार के लोक शिक्षकों से यही उम्मीद करता हूं कि मैं आपको कह रहा हूं कम, समझिएगा ज़्यादा। अगर आप समझदार होंगे तो निश्चित ही सहयोग करेंगे। और अब चूँकि क्या है कि ये लोक शिक्षकों का तीसरा चरण है, पहला चरण में भी कुछ न कुछ कार्य हुआ, दूसरे चरण में भी कुछ न कुछ कार्य हुआ, लेकिन ये बीच वाला जो चरण रहा एज में छूट लेने का, मैं समझता हूँ कानून के एतबार से, कानून के नज़र में वो सारा यूजलेस रहा, चूँकि लोक शिक्षक का उसमें समय भी गया और सबसे बड़ा जो आशा उम्मीद था वो भी गया। लेकिन ये जो मिहिर कुमार झा साहब का आदेश है, ये निश्चित ही मिहिर कुमार झा साहब का आदेश है। लोक शिक्षकों का सबसे समझिए तो मील का पत्थर ये है। जिस दिन ये अगर अच्छी तरह ये सहेट जाता है, लोक शिक्षकों का जो है लक जरूर बदलेगा। तो केस लोक शिक्षकों का जीता हुआ है। दूसरा क्या है, जो बिहार सरकार ने आदेश पारित किया है कि जिसमें लिखा हुआ है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए हैं, जमीन रजिस्ट्री का कॉपी है, आरटीआई का रिपोर्ट है, बिहार सरकार ने जो नियम बनाया था उसमें लोक शिक्षक का चर्चा है। तो किन किन बातों को झुठलाया जा सकता है। तो इस चैनल के माध्यम से बिहार के तमाम लोक शिक्षकों से मेरा यही उम्मीद करता हूं और फरियाद करता हूं, निवेदन करता हूं कि आप कम से कम दुआ करें, को कि आपका खोया सम्मान लौट जाए। और उम्मीद ये करूँगा कि अगर ये प्रार्थना किया जाएगा कि ये कहानी सिर्फ एक लोक शिक्षक का नहीं है, पूरे बिहार का है, इसी के आधार पर पूरे बिहार के लोक शिक्षकों के बारे में संज्ञान लिया जाए। तो आगे आगे देखिए होता क्या है, जो भी होगा अच्छा होगा। ये channel The Eagle by Md Merajuddin देखने के लिए लोक शिक्षक को बहुत बहुत धन्यवाद। और आप ज़रूर किसी भी मजहब के मानने वाले हों, प्रार्थना ज़रूर करें, क्योंकि लोक शिक्षक क्या है, भले ही इसका काम स्लो हुआ है, लोक शिक्षक कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, परसों भी जिंदा रहेगा। और कोई ना कोई ऐसी शक्ति है ज़रूर जो लोक शिक्षकों को साथ दे रही है। ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।